कुलचा पनीर। चंडीपुर नाम के शहर में गोपीनाथ और संजय एक दूसरे के पड़ोस में रहते थे और दोनों एक ही स्कूल में पढ़ते थे। संजय गोपीनाथ से,
यार गोपी रिपोर्ट कार्ड मिला है ना? कितने मार्क्स मिले हैं?
गोपीनाथ
यार हमेशा की तरह मेरे तो बस ठीक ठीक ही मार्क्स आए तेरे कितने मार्क्स आए हैं?
यूँ पूछा, तब संजय ने कहा,
मुझे फ़र्स्ट क्लास मार्क्स मिले हैं।
यूँ बात करते हुए दोनों अपने अपने घर पहुँचे। गोपीनाथ को खाना पकाना खूब पसंद था। एक दिन उसकी माँ वनजा रसोई में खाना बना रही थी, तब गोपीनाथ वहाँ पहुँचा और यूँ पूछा, तब वनजा,
क्या बना रही हो माँ? त्योहार आ रहा है ना बेटा, इसीलिए मैं कई किस्म की मिठाइयाँ बना रही हूँ।
तब गोपीनाथ, वनजा,
माँ, मैं बनाऊँ?
तुम क्यों बनाओगे बेटा?
गोपीनाथ।
मुझे एक बार बनाने दो ना माँ, प्लीज़।
तभी उसके पिताजी कौशिक
अरे कमबख्त, तुझे पढ़ने के लिए कहा और तुम यहाँ रसोई में खाना पकाना चाहते हो। अरे पढ़ाई में ध्यान दो और बड़े आदमी बनो। चलो निकलो यहाँ से।
यूँ कहा, इस तरह गोपीनाथ पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान ना देते हुए खाने की ओर रुचि दिखाते हुए पास मार्क्स लेकर वो आगे बढ़ने लगा और वहाँ संजय फ़र्स्ट क्लास में पास होता था। गोपीनाथ के मार्क्स देखकर उसके पिताजी कौशिक,
अरे कमबख्त, उस संजय के मार्क्स देखकर कुछ तो सीखो।
लेकिन गोपीनाथ इसकी परवाह बिल्कुल नहीं करता था। इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी करके संजय यूएस गया, पर गोपीनाथ ने सिर्फ़ डिग्री की पढ़ाई पूरी की, लेकिन उसने बढ़िया खाना बनाना सीखा। एक दिन कौशिक गोपी से,
अब देखा बेटा, तुमने पढ़ाई पर ध्यान नहीं दिया और यहाँ बैठे हो और वहाँ तुम्हारा दोस्त संजय इंजीनियरिंग करके यूएस चला गया।
तब गोपीनाथ,
पिताजी, मैं एक छोटा सा ढाबा खोलना चाहता हूँ और उसमें मेरा स्पेशल आइटम होगा कुलचा पनीर।
कौशिक।
तुम्हारा जो जी में आया करो बेटा, तुम्हारी मर्ज़ी। हाँ, मेरी आशाओं पर तो तुमने पानी फेर दिया।
गोपीनाथ ने शहर के एक सेंटर में एक छोटा सा होटल खोला और वहाँ पर बोर्ड लगाया, kulcha matar paneer is our speciality. Gopinath बहुत बढ़िया कुलचा पनीर बनाता था। वो सिर्फ़ मैदा के कुलचे नहीं बनाता था, तवा कुलचा बनाकर उसमें मटर पनीर मिलाता था। वो बहुत स्वादिष्ट होता था। एक ग्राहक गोपीनाथ से, भैया तुम्हारे हाथ में जादू है, पता नहीं तुम क्या मिलाते हो, तुम्हारा कुलचा मटर पनीर बहुत स्वादिष्ट होता है, ऐसा कहा। यूँ लोग बहुत मज़े से खाने लगे। गोपीनाथ का कुलचा पनीर उस इलाके में बहुत मशहूर हो गया। गोपीनाथ खूब पैसे कमाने लगा। फिर गोपीनाथ ने एक बड़ा रेस्टोरेंट खोला। वो रेस्टोरेंट भी खूब बढ़िया चलने लगा। एक दिन संजय यूएस से इंडिया आया। वो गोपीनाथ के रेस्टोरेंट जाकर गोपीनाथ से मिला। संजय गोपीनाथ से,
यार गोपी, मैं भी तुम्हारे साथ मिलकर यहाँ काम करना चाहता हूँ।
वहीं खड़े कौशिक संजय से।
क्या बात है बेटा संजय, तुम इतनी अच्छी नौकरी छोड़कर यूएस से वापस लौटना चाहते हो?
तब संजय,
हाँ अंकल जी, दूर के ढोल सुहाने होते हैं, वहाँ पर भी कोई ज़िंदगी आराम से नहीं कटती, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। बाथरूम को साफ़ करना, पेट्रोल पंप में पेट्रोल डालना, बेकरी में काम करना, यूँ घंटों वहाँ काम करना पड़ता है। हाँ वहाँ डिग्निटी ऑफ़ लेबर ज़रूर है और बहुत किस्म के काम कर सकते हैं। उन कामों की यहाँ कोई इज़्ज़त नहीं करता, लेकिन यहाँ हमारा लड़का अमेरिका में है कहकर बहुत गर्व महसूस करते हैं। ठीक है, मैं एक सॉफ्टवेयर कंपनी में काम करता हूँ, लेकिन अपनों से दूर रहकर वहाँ मैं काम क्यों करूँ? कुछ साल पहले जैसे रिसेशन आया था, अब दोबारा आ सकता है। पता नहीं कब नौकरी रहे, कब नौकरी छूट जाए। इसीलिए मैंने सोचा अपनों के पास रहकर यहीं कोई काम कर लेते हैं।
इस तरह गोपीनाथ और संजय मिलकर रेस्टोरेंट चलाने लगे और उनका कुलचा पनीर खूब बिकने लगा। यूँ खूब पैसे कमाकर अच्छे घर बनाकर आराम से ज़िंदगी बसर करने लगे।